nityanand rai की तो कोई भी औकात ही नहीं है।
अरे मुख्यमंत्री बनेंगे नित्यानंद राय, क्या बात कर रहे हैं आप?
ये क्या बात है? अरे सुनिए ना, कौन बना रहा है इसको मुख्यमंत्री?
अरे भाजपा भा, बनते हाँ।
कौन बना रहा है? अरे बाबू भूल में है, वो भूल में है कि उसको कोई मुख्यमंत्री बना रहा है। समझ लीजिए नित्यानंद राय जी, होश में रहिए, जहाँ है वही रहिए। अपना तो लोकसभा संभलता नहीं है, अपना क्षेत्र तो आपको संभलता नहीं है, अपने क्षेत्र में तो रत्ती भर विकास नहीं किए हैं और चले हैं बिहार के यादवों की बात करने और लालू यादव की बात करने।
यादव कहते थे कि यादव फूटे वाला चीज है, तो कल तो कल तो यादव फूट गया, चालीस परसेंट यादव भाजपा के साथ चल गया।
अरे सही बोल रहे हैं, बिल्कुल नहीं फूटा है। अरे बिल्कुल, अरे फिर वही बात आप कर रहे हैं, कहीं नहीं गया है, कहीं नहीं यादव टूटा है, कहीं नहीं यादव टूटा है, बिल्कुल नहीं।
अरे चल गया, टूट गया यादव। नित्यानंद यादव या, राय यादव है, रामकृपाल यादव, अरे यादवों का नेता है भाजपा में।
उसको कोई नहीं यादव मानता है, कोई यादव नहीं मानता है, नहीं मानते हैं, ऐसे लोग को लोग नहीं मानेंगे। अरे नहीं है, ऐसे लोगों को नहीं मानते हैं। आज लालू यादव जी का then है जो तुम गरज गरज के बोल रहे हो और तुमको कोई पूछ रहा है। रामकृपाल यादव जी, आपसे ये उम्मीद नहीं था यादवों का। आप आए थे govardhan puja बन मनाने कि लालू यादव जी का ग्रंथ उल्टाने। आपकी औकात है, आपकी क्षमता है कि आप लालू यादव जी पे कुछ बोल लीजिएगा। अरे लालू यादव जी तो कलयुग के कृष्ण है। ये सदन में बो, बोलते ठीक से नहीं है, सदन में ऐसे सर झुका के बैठे थे, सदन में कलेजा वाला बोलता है। आप कितना भी कोशिश कर लीजिएगा यादव को तोड़ने का, तो यादव टूटने वाला नहीं है, ये समझ लीजिए। यही लोग हैं, यही लोग हैं जो हमेशा जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम करने वाले लोग कल जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण। बताइए, बताइए ये लोग कितने गिरेंगे, कितने गिरेंगे? आप क्या किए, सभी बिहार के यादवों को बुला लिए और लालू यादव का ग्रंथ उल्टाने लगे। बिना लालू यादव के नाम लिए हुए आपका कोनो काम हो सकता है? ये आप हमें जवाब दीजिए। आप govardhan puja करते, कृष्ण का नाम जपते, कृष्ण का ग्रंथ पढ़ते, कृष्ण चालीसा पढ़ते, तो समझते कि चलिए आप govardhan puja मना रहे, लेकिन आप तो लालू चालीसा पढ़ रहे थे। आप कृष्ण भगवान का फोटो लगाकर झांकी निकाल रहे हैं और जय श्री राम, जय श्री राम नारा लगा रहे हैं। कम से कम कल के दिन भी तो कृष्ण जी को बकस देते। झांकी आप रोड पे चला रहे हैं और जय श्री राम का नारा लगवा रहे हैं। क्या आपको जय श्री कृष्ण बोलने में शर्म आ रहा था? जय श्री कृष्ण बोलने में अगर आपको शर्म आ रहा था तो आपने govardhan puja के नाम पे क्यों यादवों को बुलाया? अगर लालू यादव नहीं होते तो आज यादव का कहीं अस्तित्व नहीं होता, कहीं नहीं होता, कोई बोलने नहीं देता था यादव को।
कल patna के बाबू सभागार में यादव सम्मेलन बुलाया गया था। कल govardhan puja भी था, यादव समाज के लोग govardhan puja जोरों शोरों से मनाते हैं। उस बीच भाजपा ने 40% बिहार के यादवों को एकजुट कर लिया था। क्या अब जो भाजपा है, जो एम वाई की बात होती थी, क्या अब वाई भाजपा के साथ है? हमारे साथ बात करने के लिए प्रिया यादव हैं। प्रिया जी, ये बताइए कि क्या लग रहा है, भाजपा में अब सारे यादव चले गए हैं? कल जिस तरह से पूरा patna मय हो गया था, भाजपा ये यादव लोग भाजपा जिंदाबाद के नारा लगा रहे थे।
आपको क्या लगता है कि यादव टूटने वाले हैं?
हाँ।
आप कल govardhan puja था, ये भाजपा वाले से जाके पूछिए कितने दिनों में कभी govardhan puja मनाए थे आप? कभी govardhan puja मनाए थे? ये वही लोग हैं जो राम के नाम पे मार्केटिंग कर रहे थे और राम के मार्केटिंग से नहीं कुछ हो पाया तो अब चले हैं कृष्ण के शरण में।
हम्म।
कृष्ण के शरण में यही लोग हैं, यही लोग हैं जो हमेशा जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम करने वाले लोग कल जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण करने वाले लोग आ गए थे। बताइए, बताइए ये लोग कितने गिरेंगे, कितने गिरेंगे? भगवान के नाम पे भी राजनीति कर रहे हैं, भगवान के नाम पे भी राजनीति कर रहे हैं। कल आप patna में govardhan puja नहीं मना रहे थे, एक राजनीति कर रहे थे। राजनीति कहीं से आप देख रहे थे, कई वीडियो देखे कि जिसमें कृष्ण भगवान का पूजा किया जा रहा है। आप सीधा टारगेट कर रहे हैं लालू यादव जी को, nityanand rai जी को हम बोलना चाहते हैं कि आप जहां से भी है, कहीं से भी आज जो बोल रहे हैं या आप कहीं नेता बने हैं, वो लालू यादव जी का then है जो आप नेता बने हुए हैं, नहीं तो कब कब फेंका गए होते आप।
हाँ।
किस चीज का आप बात कर रहे हैं? आप आए थे govardhan puja बन मनाने कि लालू यादव जी का ग्रंथ उल्टाने?
हाँ।
आप हमें बता दीजिए, आपको शर्म नहीं आती है कि आप इस तरह की बात govardhan puja के दिन कर रहे हैं? आप आपको हम बता दे रहे हैं, एक यादव दूसरे यादव के बारे में अगर govardhan puja के दिन अगर टिप्पणी कर रहा है तो समझ लीजिए वो यादव नहीं है।
अरे नित्या नित्यानंद यादव या, राय यादव है, रामकृपाल यादव, अरे यादवों का नेता है भाजपा में।
समझ लीजिए क्या ये कर रहे हैं। बिल्कुल नहीं, उसको कोई नहीं यादव मानता है, कोई यादव नहीं मानता है, नहीं मानते हैं ऐसे लोग को नहीं मानेंगे। अरे नहीं है, ऐसे लोगों को नहीं मानते हैं।
हाँ,
कम से कम govardhan puja के दिन आप राजनीति नहीं करते। पूजा हो रहा था इस्कॉन मंदिर में, कल पूजा हो रहा था इस्कॉन मंदिर में, patna के इस्कॉन मंदिर में जाके देख लेते।
हाँ,
आप कितना भी कोशिश कर लीजिएगा यादव को तोड़ने का, तो यादव टूटने वाला नहीं है, ये समझ लीजिए।
हम्म,
जितना आप राम के ना, राम के नाम को बेच के खा गए, अब चले हैं कृष्ण को बेचने के लिए। तो कृष्ण वो चीज है, हम लोग कृष्ण के वंशज है और कृष्ण वो चीज है जो हमेशा गलत को खत्म करने का काम किया है, तो आप लोग वही गलत हो।
हम्म, हम्म,
जिस तरह से कल आप रामायण उल्टा रहे थे ना लालू यादव जी के बारे में, कितना जानते हैं आप लालू यादव जी के बारे में।
हम्म,
आज हम बोल रहे हैं या आप बोल रहे हैं, वो लालू यादव जी का then है, वो लालू यादव जी का then है। कल वो समय था, कल वो समय था कि आप लालू यादव जी पे टिप्पणी करें।
हम्म,
आपकी औकात है, आपकी क्षमता है कि आप लालू यादव जी पे कुछ बोल लीजिएगा। अरे लालू यादव जी तो कलयुग के कृष्ण है, लालू यादव जी तो कलयुग के कृष्ण है, जिसके वजह से तुम और हम सब लोग बचे हुए हैं। अगर लालू यादव नहीं होते तो आज यादव का कहीं अस्तित्व नहीं होता, कहीं नहीं होता।
हम्म।
कोई बोलने नहीं देता था यादव को, कोई चलने नहीं देता था।
विधानसभा, लोकसभा कहीं पहुंचने नहीं दिया जाता था। आज लालू यादव जी का देन है जो तुम गरज गरज के बोल रहे हो और तुमको कोई पूछ रहा है। रामकृपाल यादव जी, आपसे ये उम्मीद नहीं था यादवों का। आप यादव होके यादव का शिकायत करते हैं, यादव पे टिप्पणी करते हैं। समझ लीजिए, युवा देश का जान रहे हैं, यादव टूटने वाला नहीं है, आपको लोग मानता है, भाजपा को नहीं मानता है, रामकृपाल यादव को लोग मानता है कि वो रामकृपाल यादव है और अभिमन्यु यादव है, इसलिए लोग मानता है। भाजपा को कोई मानता नहीं है, भाजपा बिहार में नहीं चलेगा। यही अमित शाह मुजफ्फरपुर में आए थे तो बोल रहे हैं यादव और मुस्लिम को छोड़ के सब मेरे साथ है। तो अमित शाह जी, क्या ऐसा दिन आ पड़ा जो आपको पूरा बिहार के यादव को बुलाना पड़ा? आप तो सब सोच रहे थे कि यादव तो ऐसे आने वाला है नहीं, तो चलो कोई साजिश करते हैं। तो govardhan puja के नाम पे, कृष्ण के नाम पे आपने पूरे बिहार के यादव को इकट्ठा कर लिया। तो मंच पे तो आप, मंच पे तो आप नारा कुछ और लगा रहे थे और मंच से नीचे जितने यादव है वो नारा कुछ और लगा रहे थे। आप जाके देख लेते, जो भी हमारे बिहार से यादव भाई आए थे वो भाजपा के लिए नहीं आए थे, वो कृष्ण के लिए आए थे, वो govardhan puja के नाम पे आए थे, वो भाजपा के नाम पे नहीं आए थे, ये समझ लीजिए। और जो लोग गाय की बात करते हैं, गाय पूजा की बात करते हैं, ये लोग गाय के व्यापार करते हैं।
लालू यादव तो भी ने कल के दिन ही दोनों ने nityanand rai और कल रामकृपाल यादव के बारे में भी बोला।
अरे जवाब देने का काम किया है, जवाब देने का काम किया है, जवाब और सही जवाब दिए हैं लालू यादव जी। हम उनको सपोर्ट करते हैं, सलाम करते हैं कि लालू यादव अभी भी वो हस्ती है जो एकदम उसके नाम पे सब अपना अपना राजनीति कर रहे हैं।
हाँ।
लालू यादव जब भाषण दे रहे थे तो हम तो वही थे, हम तो वही थे, वहीं बैठे हुए थे और बहुत गर्व महसूस हो रहा था कि अभी भी लालू यादव जी एकदम डट के सामना कर रहे हैं।
हाँ।
और लालू यादव जी वो व्यक्ति है जो झुकने वाला नहीं है, ये समझ लीजिए। और बिहार के सभी यादव भाइयों से कहने वाले हैं, हम कह रहे हैं कि इन लोगों के लोभ और प्रलोभ और झांसा में नहीं जाना है। ये लोग अभी लोभ दे रहे हैं, झांसा दे रहे हैं, जो यादव का कभी बात नहीं किया है, यादव समुदाय का कभी नहीं हुआ है, तो फिर आज ये दिन क्यों आ पड़ा जो यादव की बात कर रहे हैं? आप कृष्ण भगवान का फोटो लगाकर झांकी निकाल रहे हैं और जय श्री राम जय श्री राम नारा लगा रहे हैं, ये कौन सा सही बात है?
हम्म।
ये हमको आप जवाब दीजिए। रोड पे जिस तरह से आप झांसी लगा के नारा लगवा रहे हैं, भगवान कम से कम कल के दिन भी तो कृष्ण जी को बकस देते। कल के दिन भी जिसके नाम पे आपने पूरे बिहार में यादवों को इकट्ठा किया, उसके नाम को भी तो आपने नहीं रखा। झांकी आप रोड पे चला रहे हैं और जय श्री राम का नारा लगवा रहे हैं। क्या आपको जय श्री कृष्ण बोलने में शर्म आ रहा था?
जय श्री कृष्ण बोलने में अगर आपको शर्म आ रहा था तो आपने govardhan puja के नाम पे क्यों यादवों को बुलाया? आप रामनवमी के दिन यादवों को बुला के तो दिखाइए, आप रामनवमी के दिन यादवों को बुला के देखिए कितने यादव घर से निकलते हैं। तो ये भूल है आप लोगों की। जो भी हमारे यादव भाई आए थे वो कृष्ण के नाम पे आए थे, वो govardhan puja के नाम पे आए थे, वो भाजपा के नाम पे नहीं आया था। और भाजपा बिहार में कहीं नहीं है और nityanand rai की तो कोई भी औकात ही नहीं है।
अरे मुख्यमंत्री बनेंगे nityanand rai, क्या बात कर रहे हैं आप?
ये क्या बात है? अरे सुनिए ना, कौन बना रहा है इसको मुख्यमंत्री?
अरे भाजपा भा, बनते हाँ।
कौन बना रहा है? अरे बाबू भूल में है, वो भूल में है कि उसको कोई मुख्यमंत्री बना रहा है। ये सदन में बोल, बोलते ठीक से नहीं है, सदन में ऐसे सर झुका के बैठे थे। सदन में कलेजा वाला बोलता है, क-, सदन में लालू यादव बोलते थे, सीना ठोक के बोलते थे, लेकिन यही nityanand rai है, कभी देखा है इनको कि अपने समाज के लिए बोलते हुए, पचासी परसेंट लोगों के लिए कभी बोलते हुए?
हाँ।
जब हम लोग का रिजर्वेशन अब बढ़ा दिया गया है, आरक्षण हम लोग को बढ़ा दिया गया है, तो इन लोगों को पेट में तो दर्द होने लगा है, पेट में दर्द होने लगा है।
हम्म।
जिस तरह से बिहार में रोजगार की भरमार लग गई है, इन लोगों को तो अब समझ में ही नहीं आ रहा है, अलवला गया है ये लोग, ये भाजपा वाले लोग अलवला गया है, अब समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करे। तो बिना यादव का किसी का कुछ होने वाला नहीं है, सुन लीजिए, बिना यादव का कुछ होने वाला नहीं है। हम जात पात नहीं कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
आप ही लोग ये भाजपा वाले बोलते थे कि ये जात पात करती है, तो आप क्या किए, आप क्या किए? सभी बिहार के यादवों को बुला लिए और लालू यादव का ग्रंथ उल्टाने लगे। बिना लालू यादव के नाम लिए हुए आपका कोनो काम हो सकता है? ये आप हमें जवाब दीजिए। आप govardhan puja करते, कृष्ण का नाम जपते, कृष्ण का ग्रंथ पढ़ते, कृष्ण चालीसा पढ़ते, तो समझते कि चलिए आप govardhan puja मना रहे, लेकिन आप तो लालू चालीसा पढ़ रहे थे, आप तो लालू चालीसा पढ़ रहे हैं। तो सुन लीजिए nityanand rai जी और रामकृपाल यादव जी, आपके ग्रंथ उल्टाने से लालू यादव को कुछ होने वाला नहीं।
लालू यादव कहते थे कि यादव फूटे वाला चीज है, तो कल तो कल तो यादव फूट गया, चालीस परसेंट यादव भाजपा के साथ चल गया।
अरे सही बोल रहे हैं, बिल्कुल नहीं फूटा है। अरे बिल्कुल, अरे भ-, फिर वही बात आप कर रहे हैं, कहीं नहीं गया है, कहीं नहीं यादव टूटा है, कहीं नहीं यादव टूटा है।
अरे चल गया, टूट गया यादव।
यादव कृष्ण के नाम पे आए थे, यादव govardhan puja के नाम पे आए थे, यादव भाजपा के नाम पे नहीं आए थे।
हाँ।
और आपको हम चैलेंज कर रहे हैं, गांधी मैदान में भाजपा प्रोग्राम रखे सिर्फ यादव का, सिर्फ यादव का, और देखिए कितने यादव आते हैं, देख लीजिए कितने, सिर्फ रामकृपाल यादव और nityanand rai और उसका बेटा, तीन लोग को छोड़ के कोई यादव नहीं आने वाला है, कोई यादव नहीं आने वाला।
हाँ।
ये हम आपको चैलेंज कर रहे हैं, patna की धरती से ये चैलेंज कर रहे हैं।
तो यादव
आप जो सोच रहे हैं कि यादव को तोड़ दीजिएगा, यादव जितना तोड़ने का कोशिश कीजिएगा यादव उतना मजबूत होगा। और समझ लीजिए nityanand rai जी, होश में रहिए, जहां है वहीं रहिए। अपना तो लोकसभा संभलता नहीं है, अपना क्षेत्र तो आपको संभलता नहीं है, अपने क्षेत्र में तो रत्ती भर विकास नहीं किए हैं, और चले हैं बिहार के यादवों की बात करने और लालू यादव की बात करने, तो होश में आ जाइए। होश में जो सपना देख रहे हैं ना मोदी जी, जो आपको सपना दिखा दिए हैं ना, वो सपना आपका पूरा नहीं होने वाला है। यादव होकर यादव का आप शिकायत करिएगा, टिप्पणी करिएगा तो एक भी यादव आपकी बातों में नहीं आने वाला। जो दो चार गो होगा भी आपके साथ वो छोड़ के भाग जाएगा।
तो यादव अभी लालू यादव के ही साथ है।
पूरे बिहार के जो भी यादव है, जो बुद्धिमान व्यक्ति है, जो अच्छे लोग हैं और सारे सारे लोग जो बिहार के यादव है, खास करके हम बिहार की बात कर रहे हैं, बिहार के जो भी यादव है, कल आए थे या परसों आए या तरसों आएंगे, सब लालू यादव जी के साथ है।
हम्म।
और कल बापू सभागार में सिर्फ लालू यादव जी का नारा लग रहा था। आप नीचे तो जाके देखते, मन से कुछ और बोल रहे थे।
हम्म।
nityanand rai जब आप भाषण दे रहे थे तो नीचे से लालू यादव जिंदाबाद का नारा लग रहा था। क्या आपने ये नहीं सुना? तो आप होश में आइए। आप गाय की बात करते हैं, गाय का खुद व्यापारी करते हैं, गाय को खुद कटवाते हैं और बात करते हैं गौ, गौ पूजा की आप बात करते हैं। होश में आइए, आपका भी चिट्ठा पुर्जा खोल दिया जाएगा, समझ लीजिए। यादव पे टिप्पणी मत करिए, यादव पे टिप्पणी करिएगा तो भारी पड़ेगा। govardhan puja के दिन आपने जिस तरह से यादव पे टिप्पणी किया है, आपको यादव बकसने वाला नहीं है।
बहरहाल अपनी प्रतिक्रिया वो नीचे कमेंट बॉक्स में दें। फेसबुक पे देख रहे वीडियो को शेयर कर लें, यूट्यूब पे देख रहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।